भगवान महावीर ने कहा कि जो व्यक्ति दीर्घ लंबी साधना, तपस्या, ध्यान, संवर, निर्जरा इत्यादि कर पाने में अक्षम है तो वे कम से कम इन भावनाओं का बार बार अभ्यास करके मुक्ति के निकट पहुंच सकते हैं और उसका वरण भी कर सकते हैं। इसलिए और कुछ हो या न हो, ये बारह भावनाएं अवश्य जाने, समझे, चिंतन मनन करें। भगवान ऋषभदेव की माता मरुदेवा ने भावना भावना के बल पर ही मोक्ष प्राप्त किया था। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक। तो अब जानते हैं बारह भावनाओं के बारे में। पहली भावना है अनित्य भावना। यौवन, धन, संपत्ति, ऐश्वर्य, ऐहिक सुख भोग, पुत्र, पौत्र आदि परिजन, ये शरीर और जीवन आदि आदि, ये संसार के समग्र क्रियाकलाप, कार्यकलाप अनित्य है, क्षण विध्वंसी है। मृग मरीचिका तुल्य इंद्रजालवत स्वप्न दर्शन समान नितांत असत्य, माया स्वरूप, भ्रांति अथवा व्यामोहपूर्ण है। संसार में एक भी वस्तु ऐसी नहीं है जो चिरस्थायी हो। ये सब मुझसे भिन्न है, मैं इन सबसे भिन्न सच्चिदानंद स्वरूप विशुद्ध चैतन्य हूँ। इन अनित्य जड़ तत्वों के संग से अज्ञानवश इन्हें अपना समझकर मैं द्रव्य धर्मा शाश्वत होते हुए भी इन अनित्य जड़ तत्वों की भांति उत्पाद व्यय धर्मा बनकर जन्म जरा मृत्यु की विकराल चक्की में अनादिकाल से पिसता चला आ रहा हूँ। इन क्षण विध्वंसी अनित्य एवं जड़ पदार्थों के साथ मुझे अविनाशी द्रव्य धर्मा नित्य शाश्वत विशुद्ध चैतन्य का संग वस्तुतः मेरा व्यामोह मात्र है। अब इन उत्पत्ति विनाश धर्मा जड़ पदार्थों के साथ, इस अनित्य जगत के साथ मैं कभी किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं रखूँगा। ये अनित्य भावना नाम की पहली भावना है। दूसरी भावना है अशरण भावना। मैं सच्चिदानंद ज्ञान घन स्वरूप चैतन्य होते हुए भी मदारी के मरकट की भांति कर्म रज्जु से आबद्ध हो अशरण बना हुआ असहाय अनाथ की भांति अनादिकाल से अनंतानंत दुस्सह दारुण दुख भोगता हुआ भवाटवी में भटकता आ रहा हूँ। तात, मात, भाई, बंधु, स्त्री, पुत्र, स्वजन, स्नेही आदि में से कोई भी मुझे शरण देने वाला नहीं है। कोई मेरा दुखों से त्राण करने वाला नहीं है। केवल वीतराग जिनेंद्र प्रभु ही मुझे शरण देने वाले हैं।
इसलिए मैं इसी क्षण से जिनेन्द्र देव की, जिनेन्द्र प्ररूपित धर्म की, प्राणी मात्र के हितैषी पंच महाव्रतधारी गुरु की, जिन शासन की सर्वात्मना सर्वभावेन अविचल आस्था और दृढ़ विश्वास के साथ शरण ग्रहण करता हूँ। प्रतिपल प्रतिक्षण इस प्रकार की भावना अंतर्मन से भाना अशरण भावना नाम की दूसरी भावना है। तीसरी भावना है एकत्व भावना। मैं एकाकी हूँ, मेरा कोई संगी साथी नहीं है। मेरे द्वारा उपार्जित कर्मों का फल केवल एकाकी मुझे ही भोगना पड़ेगा। कोई भी स्वजन या परिजन उसमें भागीदार बनने वाला नहीं है, क्योंकि मेरे सिवा और कोई मेरा है ही नहीं। मैं तो अनादि से एकाकी हूँ और एकाकी ही रहूँगा। प्रतिपल अंतर्मन से इस प्रकार की भावना भाना एकत्व भावना नामक तीसरी भावना है। अब जानते हैं चौथी भावना, अन्यत्व भावना। इस संसार से मैं किसी का नहीं और न कोई मेरा ही है। माता पिता, भाई, स्वजन, परिजन, मित्र, स्नेही आदि मुझे अपना कहते हैं और मैं भी इन्हें अपना ही समझता आया हूँ, पर वस्तुतः ये मेरे नहीं है, मुझसे भिन्न है, मुझसे अलग है और मुझसे अन्य है। मैं भी इनका नहीं हूँ, क्योंकि ये अन्य है और मैं भी अन्य हूँ। ये मुझसे भिन्न है और मैं इनसे भिन्न हूँ। अन्यत्व में अपनत्व की, ममत्व की बुद्धि वस्तुतः असत्य है, भ्रांति और व्यामोह मात्र है। तो ये है चौथी अन्यत्र भावना। पांचवी भावना है असूची भावना। मैं कितना मूढ़ हूँ कि अपनी इस अपवित्र असूची भंडार देह पर गर्व करता हूँ, फूला नहीं समाता हूँ। अस्थि, चर्म, रुधिर, मांस, मज्जा का ढांचा, ये मेरा शरीर मल, मूत्र, लार, कफ, पित्त आदि असूचियों से भरा पड़ा है। इसमें पवित्रता और रमणीयता कहाँ है? इस प्रकार की भावना असूची भावना नामक पांचवी भावना है। अब जानते हैं छठी भावना के बारे में, उसका नाम है असार भावना। ये संसार नितांत निस्सार सर्वथा असार है। कहीं किसी भी सांसारिक कार्यकलाप में कोई किंचित मात्र भी तो सार नहीं है। सब कुछ तृणवत, त्याज्य और असार है। ये है असार भावना नामक छठी भावना। सातवीं भावना है आश्रव भावना।
मैं अनंत संसार में अनंतानंत काल तक भटकने की ओर छोर विहीन अपार सामग्री एकत्रित कर रहा हूँ। सब ओर से खुले मेरे व्रत नियम विहीन अथाह आत्मानंद में महानदियों के अत्युग्र अति विशाल जल प्रवाह से भी अति भयंकर अति विशाल प्रवाह एवं अति तीव्र वेग वाले कर्माश्रव यानी कर्मों की महानदियों के असंख्य समूह गिर रहे हैं। यदि मैंने व्रत नियम आदि के द्वारा आत्मानंद में अहर्निश प्रतिपल प्रतिक्षण गिरते हुए कर्म प्रवाह के इन आश्रव द्वारों को नहीं रोका तो मैं अनंतानंत काल तक इस भयावह अटवी में भटकता रहूँगा। अनंत अपार अथाह भव सागर में डूबा रहूँगा। इस तरह की भावना भाना आश्रव भावना है। आठवीं भावना है संवर भावना। आठवीं भावना है संवर भावना। आत्मानंद में अहर्निश प्रतिक्षण महानदियों के पूर की तरह गिरते हुए कर्माश्रवों का निरोध संवर द्वारा ही किया जा सकता है। इसलिए मुझे नियमित रूप से व्रत, नियम, प्रत्याख्यान, महाव्रत आदि ग्रहण तथा कषायों के अधिकाधिक निग्रह द्वारा द्रव्य संवर और भाव संवर दोनों ही प्रकार के संवर से इन आश्रवों को रोकना चाहिए। नियमित रूप से व्रत, नियम, महाव्रत आदि ग्रहण करके ही मैं इन आश्रवों से अपनी आत्मा का संवरण और संरक्षण कर सकता हूँ। अंतर्मन से इस प्रकार की भावना भाने का नाम है संवर भावना। नवी भावना है निर्जरा भावना। मैं अनादिकाल से कर्म शत्रुओं द्वारा जकड़ा हुआ दुसह्य दारुण दुख भोगता चला आ रहा हूँ। मेरे घर के बाह्य और आभ्यंतर भाग में इन कर्म चोरों ने पूर्ण अधिकार जमा रखा है। मुझे मन वचन काया से विशुद्धि पूर्वक तपश्चरण, पाँच समितियों और तीन गुप्तियों की समीचीनतया आराधना कर इन कर्म शत्रुओं की निर्जरा करनी है। इन कर्म चोरों को नष्ट करना है। कर्मों की पूर्ण रूपेण जब तक निर्जरा नहीं करूँगा, जब तक कर्मों का समूल नाश नहीं करूँगा, तब तक इन अनंत दुखों से मेरा छुटकारा होना असंभव है। दुखों से सदा सर्वदा के लिए विमुक्त हो, होने के लिए मैं भाव शुद्धि एवं तपश्चर्या द्वारा कर्मों की निर्जरा करने का पूरा प्रयास करूँगा। इस प्रकार की भावना भाने का नाम है निर्जरा भावना। दसवीं भावना है लोक स्वरूप भावना। इस भावना में लोक के स्वरूप के बारे में जानना होता है। लोक का स्वरूप और आकार कैसा है। ऊर्ध्वलोक में देव और सिद्धशिला है, अधोलोक में नरकावास है, मध्यलोक में मनुष्य, तिर्यंच, ज्योतिष्क और व्यंतर देव है।
इस प्रकार तीनों लोक के स्वरूप का चिंतन करते हुए प्रत्येक सुखाभिलाषी प्राणी को समस्त दुखों का सदा सर्वदा के लिए अंत करने और भव भ्रमण से छुटकारा पाने के लिए आठों कर्मों के निर्मूलन एवं मुक्ति की प्राप्ति के लिए प्रतिपल प्रतिक्षण प्राणपन से प्रयत्न करते रहना चाहिए। तो ये है लोक स्वरूप भावना नाम की दसवीं भावना। ग्यारहवीं भावना है बोधि दुर्लभ भावना। संसार में बोधि वस्तुतः परम दुर्लभ है। बोधि का अर्थ है सम्यक ज्ञान, परमार्थ का ज्ञान, वास्तविक ज्ञान, सम्यक्त्व प्राप्ति अथवा सब प्रकार के दुखों का अंत करने वाले जिन प्रणीत यानी TIRTHANKAR प्रणीत धर्म का बोध। जितने भी जीव सिद्ध हुए, जितने जीव सिद्ध हो रहे हैं और जितने भी जीव भविष्य में सिद्ध होंगे, उनकी मुक्ति में मूलभूत कारण बोधि के होने से वो सब बोधि का ही प्रताप माना गया है। बिना बोधि अर्थात बिना परमार्थ के ज्ञान के न कभी किसी जीव ने मुक्ति प्राप्त की है और न भविष्य में ही प्राप्त कर सकेगा। इसीलिए शास्त्रों में बोधि को दुर्लभ कहा गया है। संसारी प्राणी अनादिकाल से निगोद, स्थावर, त्रस, नर, नारक, तिर्यंच, देव आदि चौरासी लाख योनियों में भटकते चले आ रहे हैं। एक एक निगोद शरीर में अनंत जीव है और उनकी संख्या भूतकाल में जितने सिद्ध हुए हैं उनसे अनंत अनंत गुनी अधिक है। अनंत काल तक निगोद में निवास करने के पश्चात बड़ी कठिनाई से पृथ्वीकाय आदि पांच स्थावर काय में आता है। संपूर्ण लोक बादर सूक्ष्म निगोद जीवों के देहों से एवं पृथ्वीकाय आदि पंच स्थावरों से भरा पड़ा है। जिस प्रकार अथाह सागर में गिरी हीरे की छोटी से छोटी कणिका को खोज निकालना अति दुष्कर है, उसी प्रकार अनंत काल तक निगोद में भटकने के पश्चात भी पंच स्थावर योनियों में आना, स्थावर योनियों से दो इंद्रिय योनि में, दो इंद्रिय से तीन इंद्रिय, तीन इंद्रिय से चार इंद्रिय, चार इंद्रिय से असंगी पंचेंद्रिय में, असंगी पंचेंद्रिय से संगी पंचेंद्रिय योनियों में उत्पन्न होना अत्यंत दुष्कर है। संगी पंचेंद्रिय होकर भी यदि वो अशुभ लेश्या का धारक और रौद्र परिणाम वाला होता है तो पुनः नरक, तिर्यंच, स्थावर आदि योनियों में दीर्घ काल तक दारुण दुखों का भागी बनता है।
इस प्रकार मानव भव मिलना बहुत कठिन है। पुण्य के प्रताप से मानव भव भी मिल जाए तो आर्य क्षेत्र में और उत्तम कुल में उत्पन्न होना बड़ा कठिन है। आर्य क्षेत्र एवं उत्तम कुल में उत्पन्न हो जाने के उपरांत भी सर्वांगपूर्ण सुदृढ़ स्वरूप, स्वस्थ शरीर और दीर्घायु के साथ सत्संगति का पाना दुर्लभ है। सत्संगति मिल जाने पर भी सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र का पाना बड़ा कठिन है। सम्यक्त्व चारित्र को अंगीकार कर लेने के उपरांत भी जीवन भर उसका सुचारू रूपेण निर्वहन करते हुए समाधि मरण प्राप्त करना बड़ा दुर्लभ है। मुक्ति वस्तुतः मानव शरीर से ही प्राप्त की जा सकती है। मानव शरीर प्राप्त किए बिना रत्नत्रय का आराधन, जन्म मरण के बीजभूत कर्मों को निर्मूल करने की क्षमता एवं निर्वाण का प्राप्त करना असंभव है। इसलिए प्रत्येक मुमुक्षु मानव को अहर्निश इस प्रकार का चिंतन करना, इस प्रकार की भावना भानी चाहिए कि जन्म जन्मांतरों के पुण्य के प्रताप से मानव भव के साथ साथ जो आर्य क्षेत्र और उत्तम कुल में जन्म, सत्संग, सम्यक दर्शन की प्राप्ति का सुयोग मिला है, इसका मुझे पूरा पूरा लाभ उठाना चाहिए। विषय कसायों एवं क्षण विध्वंसी सांसारिक सुख उपभोग को तिलांजलि देकर समस्त कर्मों के निर्मूलन और अक्षय अव्याबाध अनंत सुख धाम मुक्ति की प्राप्ति के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। इस प्रकार की भावना का नाम है बोधि दुर्लभ नामक ग्यारहवीं भावना। अब जानते हैं बारहवीं भावना, धर्म भावना। जन्म, जरा, व्याधि, मृत्यु, ताड़न, तर्जन, छेदन, भेदन, इष्ट वियोग, अनिष्ट संयोग आदि असंख्य प्रकार के दारुण दुखों से ओतप्रोत संसार सागर में निमग्न प्राणी वर्ग के लिए एकमात्र वीतराग TIRTHANKar सर्वज्ञ प्रणीत धर्म ही त्राण, सहारा अथवा सच्चा सुख है। वस्तुतः केवली प्रणीत धर्म अनाथों का नाथ, निर्धनों का धन, असहायों का सहायक, निर्बलों का बल, असरणों का शरण, छोटी बड़ी सभी प्रकार की व्याधियों की एकमात्र औषध, त्रिविध ताप, संताप, पाप, कलुष, कलमश संहारकारी परमामृत है। बारह प्रकार के श्रावक धर्म और दस प्रकार के यति धर्म को मिलाकर धर्म मुख्य रूप से बाईस प्रकार का है। सम्यक्त्व मूलक पांच अनुव्रत, तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रत, ये श्रावक का बारह प्रकार का धर्म है।
शांति, मार्दव, आर्जव, मुक्ति, तप, संयम, सत्य, शौच, अकिंचन और ब्रह्मचर्य, ये दस प्रकार का अनगार धर्म अर्थात यति धर्म है। tirthankar, चक्रवर्ती, वासुदेव, बलदेव, प्रतिवासुदेव, देव, देवेंद्र, नरेंद्र आदि पद या जितने भी सांसारिक ऐश्वर्य, वैभव, सुख साधन, भोग उपभोग आदि प्राणी मात्र को प्राप्त होते हैं, वे सब धर्म के प्रताप से ही प्राप्त होते हैं। अनगार धर्म के सम्यक आराधन से ही प्राणी सब प्रकार के मूल बीजभूत आटो कर्मों को मूलतः नष्ट करके अजरामर, अक्षय, अव्याबाध, अनंत शाश्वत सुखधाम मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। इसलिए प्रत्येक शाश्वत सुख अभिलाषी मुमुक्षु को सदा सर्वदा केवली प्रणीत धर्म का आराधन करने में अहर्निश निरत रहना चाहिए। ये धर्म भावना नाम की बारहवीं भावना है। तो जो मनुष्य इन बारह भावनाओं में से किसी भी एक भावना का भी विशुद्ध मन से पुनः पुनः उत्कट चिंतन मनन निधि ध्यासन करता है, वो सुनिश्चित रूप से शीघ्र ही शाश्वत शिव सुख का अधिकारी हो जाता है। तो ये तो ये थी बारह भावनाओं से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आप कौन सी भावना रोज भाते हैं कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।